नमस्कार दोस्तों, क्यों लगातार गिर रहा है केमिकल सेक्टर? क्यों तमाम जो केमिकल सेक्टर के जो स्टॉक्स हैं, चाहे वो एग्रोकेम के हो, चाहे वो स्पेशलिटी केमिकल के हो हो तमाम स्टॉक्स में क्यों गिरावट हो रही है दोस्तों? निवेशक इस बात को लेकर के परेशान हैं कि अगर आप पिछले एक साल का रिटर्न देखेंगे तो स्थिति आपको खराब तो दिखेगी, कई स्टॉक ऊपरी स्तरों से मोर देन थर्टी परसेंट नीचे आ चुके हैं, ठीक है। और आप कह सकते हैं कि कई एग्रोकेमिकल स्टॉक के तो हालत और भी ज़्यादा ख़राब है। क्या जो एक बहुत ज़्यादा लुक्रेटिव फेज आना था स्टॉक का, सेक्टर का, वो ऑलरेडी हो चुका है। इतना ही नहीं, जो सितंबर क्वार्टर में नंबर्स निकल के आ रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक है। और क्या फ्यूचर में कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी दिखती है, क्या फ्यूचर में कोई ऐसी ग्रोथ इस सेक्टर में दिखती है जो हमें इस पे निवेश करने के लिए प्रेरित करे? तो ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब और ये कब रुकेगी, ऐसे बहुत सारे सवाल रिटेल निवेशकों के मन में बहुत समय से हैं। क्योंकि होंगे भी दोस्तों कि इतनी भयंकर गिरावट हो चुकी है, कई निवेशक बहुत ऊपरी स्तरों में फंसे हुए हैं। तो आज ना इसी सवाल का जवाब हम ढूंढने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो यदि आप इस पूरे सेक्टर के ऊपर एक बहुत ही आसान भाषा में कोई जवाब चाहते हैं या एटलीस्ट बस एक वीडियो देखना चाहते हैं, मुझे लगता है ये वीडियो आपके काम आएगी। वीडियो को प्लीज़ अंत तक देखिएगा, ठीक है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मैं इसी प्रकार के वीडियोस बनाता हूं दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होगी, बहुत मोटिवेशन मिलेगा। और तमाम जो मेरी वीडियोस रहते हैं दोस्तों, जो भी पब्लिक में डेटा है, जो भी ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट्स हैं, उन्हें पढ़ करके, उन्हें कंपाइल करके आपके सामने लाता हूँ। कोई भी बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं होती है, प्योरली प्योरली educational पर्पस के लिए वो चीज़ें होती हैं, ठीक है। सो प्लीज़ कोई भी बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन करें, वित्तीय सलाहकारी सलाह ज़रूर लीजिएगा। तो अब वापस आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो देखिए, मैं हमेशा कहता हूँ, अगर कोई भी कोई भी जटिल सवाल है, कहीं ना कहीं उसका जो आंसर बहुत ही बेसिक्स में छिपा है। तो यहाँ पर भी वही है, क्यों गिरावट हो रही है? पिछले एक साल का अगर आप रिटर्न देखेंगे, चाहे वो एसआरएफ हो, चाहे वो फाइन ऑर्गेनिक्स हो, चाहे वो कई स्टॉक्स हो, ऊपरी स्तरों से मोर देन थर्टी परसेंट टूटे हुए हैं। और पिछले दो साल के भी अगर आप देखेंगे ना, तो कोई ऐसी इंप्रूवमेंट नहीं है, साइडवेज में ही तमाम स्टॉक्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। लेकिन उसके लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। उसी तरह अगर आप पिछले पाँच साल का अगर रिटर्न देखेंगे, कई जगह स्टॉक ने निचले स्तरों से मोर देन 500 परसेंट के रिटर्न दिए हैं। और कई अमाइन स्टॉक्स, जिसमें मैं आपको बता दूं, बालाजी अमाइंस को अगर आप देखेंगे तो उसने तो निचले स्तर 2018 से 21 के बीच के आसपास मोर देन 1700 परसेंट के रिटर्न दिए हैं। और जब आपके स्टॉक इस प्रकार के अनप्रेसिडेंटेड रिटर्न देते हैं तो क्या होता है, आपकी वैल्यूएशन हो जाती है एक्सपेंसिव।
और जब आपकी वैल्यूएशन एक्सपेंसिव होती है और आप उस प्रकार के उतने मजबूत क्वार्टरली नंबर्स नहीं पेश कर पाते हैं जो आप एक समय में कर रहे रहते हैं, तो स्टॉक में वही होता है जो आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, वो है गिरावट, ऊपरी स्तरों से बड़ी गिरावट। तो यानी कि जो सबसे पहला और सबसे बेसिक रीजन आपको मिलेगा वो ये है एक्सपेंसिव वैल्यूएशन। लेकिन ये एक बहुत ही आप कह सकते हैं ऊपरी स्तरों पे अगर आप देखेंगे तो उसका जवाब आपको ये मिलेगा। दूसरा क्या है? दूसरा है गाइस, भारत है वो रॉ मटेरियल चाइनीज के लिए डिपेंडेंट था। अब होता क्या है दोस्तों, वहां पे आती है कंटेनर क्राइसिस। कोविड के समय जिस प्रकार की उसने रिस्ट्रिक्शन लगाई थी, रॉ मटेरियल जो हम वहां से मंगाते थे उसमें देरी हुई और कई जगह तो रॉ मटेरियल इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गए कि मार्जिन इरोजन हमको देखने को मिली, ठीक है। और यही कारण है कि जो एक समय में काफ़ी अच्छी मार्जिन देखने को मिल रही थी वो अब मार्जिन उस प्रकार की हमको नहीं मिली, और जिसके कारण आप देखेंगे तो ह्यूज ह्यूज प्रॉब्लम्स हमें फेस करने को मिली। इतना ही नहीं दोस्तों, चाइना की तरफ से जो एक बड़ी डंपिंग आने लगी ना हमारे यहाँ, ठीक है, चाइनीज जो एक बड़ी डंपिंग हमको देखने को मिली, उसने एक बहुत बड़ी परेशानी खड़ी की। हमारे यहाँ जो रियलाइजेशंस थी, हमारे यहाँ जो आप कह सकते हैं जो डिमांड थी वो काफ़ी हद तक कम हुई, और ये तमाम चीज़ें मिल करके प्रॉब्लम क्या गई, हमारे वॉल्यूम्स में कमी, ठीक है। यानी देखिए, एक तो आपका रॉ मटेरियल एक्सपेंसिव हुआ, इतना ही नहीं आपकी जो आप कह सकते हैं एक डिमांड थी जो एक समय बहुत ज़्यादा हाई थी, उसके विपरीत चाइनीज़ डंपिंग शुरू हो गई, जिसके कारण भारत प्लेयर्स को बहुत बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा, ठीक है। तो ये एक और रीज़न है Chinese dumping and raw material में स्कैसिटी। तो ये तमाम चीज़ें मिलकर के और जो रियलाइजेशन में कमी थी वो हमको एक बड़ा झटका दी तमाम केमिकल सेक्टर्स के लिए। ये बात हो गई। क्या ये कोई नहीं देख रहा था? देखिए बिल्कुल ये देखा जा रहा था। अगर आप प्रभुदास लीलाधर के एक एनालिस्ट हैं, उन्होंने बहुत अच्छी बात कही थी। उनका ये कहना था वो तमाम स्टॉक्स, केमिकल स्टॉक्स जिनका एक्सपोजर क्रॉप प्रोटेक्शन में और आप कह सकते हैं एग्रोकेमिकल्स में है, वो मार्जिन में बड़े प्रेशर झेलेंगे दोस्तों, ठीक है। और इतना ही नहीं दोस्तों, उन्होंने एक और बात कही थी, वो स्टॉक्स जिनका जो एक्सपोजर है वो रेफ्रिजरेंट्स और फ्लोरोपॉलीमर्स में होगा, वो भी काफ़ी हद तक प्राइसिंग प्रेशर झेलेंगे क्योंकि डिमांड स्लो डाउन के कारण, ठीक है। तो ये भी एक बड़ी परेशानी का सबब था दोस्तों, ठीक। लेकिन आप देखिए नोवोमा की भी एक रिपोर्ट आई थी इसी वक्त दोस्तों, जिन्होंने बहुत साफ-साफ कहा था कि भैया जो केमिकल स्टॉक्स है ना, उनकी चैनल इन्वेंट्री सात से आठ महीनों तक के लिए है, ठीक है, सात से आठ महीनों तक के लिए है सितंबर में दोस्तों। और जो सितंबर, यही कारण है जो सितंबर का क्वार्टर नंबर्स आएंगे वो शायद सबसे वर्स हो दोस्तों। और कंपनी का ये भी कहना है कि भैया कई कंपनी अपनी इन्वेंट्री जो है वो डी स्टॉकिंग के लिए लगी हुई है ताकि जो उनका नेक्स्ट ईयर स्टार्ट हो वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टार्ट हो। तो वो तमाम जो प्रेडिक्शन थी वो सही होती दिखाई दी।
एग्रोकेमिकल का हमको पता है किस तरह के असर हुआ और जिसके कारण एक बड़ी गिरावट, एक बड़ी हमको कह सकते हैं आप क्षति देखने को मिली दोस्तों। क्या यहाँ से जो एक आप कह सकते हैं गोल्डन पीरियड आना था, एक हर स्टॉक का जो समय होता है एक डाउन का अप साइड का, क्या केमिकल सेक्टर ये पूरा ही चला गया है? तो मुझे ऐसा लगता है बिल्कुल नहीं। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि देखिए जो हमारे भारत की केमिकल सेक्टर है वो सिक्स लार्जेस्ट केमिकल सेक्टर बनी ओवरऑल वर्ल्ड में। लगभग 178 बिलियन डॉलर की वो मार्केट कैप बन गई थी। आप कैसे कब 2021 की मैं बात कर रहा हूँ, जब तमाम स्टॉक्स में इतनी बड़ी रैली देखने को मिली, ठीक है। और कहा यह जा रहा है कि आने वाले सालों में 11 टू 13 परसेंट के CAGR से हम बढ़ेंगे दोस्तों। और 2027 तक लगभग जो पूरी जो आपको 2021 में 178 बिलियन थी वो 290 टू 310 बिलियन डॉलर तक 2027 में देखने को मिलेगी। और इससे भी जो ये तमाम केमिकल सेक्टर्स है दोस्तों, सबसे ज़्यादा जो फोर फ्रंट में रहेगी वो रहेगी स्पेशलिटी केमिकल। इसका तो ये कहा जा रहा है दोस्तों कि 2000 मिनट में छपी एक खबर के अनुसार 2030 तक जो स्पेशलिटी केमिकल का मार्केट शेयर है वो हो जाएगा 50 बिलियन डॉलर का। तो आप समझ सकते होंगे कि फ्यूचर को लेकर के इतनी ज़्यादा आप कह सकते हैं पॉजिटिविटी इस पूरे के पूरे सेक्टर में है। और देखिए ऐसा नहीं है कि कंपनी हमारे यहाँ तैयार नहीं हो रही थी। देखिए जो जर्मनी जर्मनी में नाइन्टीज़ में हुआ था, जिस तरह से उन्होंने अपना एक्सपेंशन शुरू किया था, उसी तरह भारतीय कंपनी ने भी अपने जो प्रोडक्शन है, जो जब एक बहुत ज़्यादा गोल्डन पीरियड चल रहा था, अपनी जो प्रोडक्शन थी उसे थ्री टाइम्स बढ़ा दी थी। अपने कैपेक्स को कहा यह जा रहा है 1.5 लाख करोड़ के आसपास का कैपेक्स ओवरऑल कंपनियां केमिकल सेक्टर की रखी हुई हैं दोस्तों। और ऐसा क्यों है? देखिए कंपनीज एक बात समझ रही हैं, China plus one, Europe plus one, ये दोनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा फेवर करने वाली है आने वाले समय में भारत भारत के लिए। क्योंकि देखिए चाइना ने अपनी बहुत सारी ऐसी केमिकल कंपनीज हैं उसे बंद कर दिया है, क्यों? कुछ एनवायरमेंटल इश्यूज के कारण। और इतना ही नहीं, यूएस चाइना जो ट्रेड वॉर थी उसके कारण कई केमिकल कंपनीज हैं वो अपना माल चाइना की बजाय भारत से लेना पसंद करेंगी। और भारत से इसलिए दोस्तों, क्योंकि मैंने कहा चाइना प्लस वन का सीधा फायदा भारत को होगा। और हमारे यहाँ की जो केमिकल कंपनीज हैं वो बहुत बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं आतुर हैं इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए। इतना ही नहीं, यूरोप भी जो केमिकल, पूरे यूरोप की बात कर रहा हूँ, जो केमिकल कंपनीज हैं वो वहाँ बंद होने चाह रही हैं, बंद होती चली जा रही हैं एनवायरमेंटल इश्यूज़ के कारण। और इतना ही नहीं दोस्तों, जो आपको पता होगा, जो केमिकल एज अ सेक्टर है, जो केमिकल एज अ फैक्ट्रीज होती हैं, वो एक हाईली इंटेंसिव कंपनीज होती हैं। किस मारे मामले में दोस्तों? एनर्जी के मामले में। और यूरोप की एनर्जी क्राइसिस किसी से छुपी नहीं है रशिया यूक्रेन वॉर के बाद। तो दोस्तों, और आप बता दूं, जर्मनी में वर्ल्ड की मेरे ख्याल से फर्स्ट या सेकंड लार्जेस्ट केमिकल कंपनी थी, वो तक शट डाउन हो गई थी, ये बुरे हाल हो गए थे। तो यूरोप भी, यूरोप प्लस वन की जो स्ट्रैटेजी चल रही है, उसका भी फायदा सीधा सीधा आपको देखने को मिलेगा भारत को होता हुआ। तो ये तमाम सिनेरियोज मिलकर के दोस्तों हमें आने वाले समय में केमिकल सेक्टर को लेकर के बहुत ज़्यादा पॉजिटिव बनाते हैं। लेकिन देखिए, ये रातों रात तो होगा नहीं। और ये जब मैं कहता हूँ ना कि इतनी मार्केट हो जाएगा, इतनी ज़्यादा पॉजिटिविटी है, इसका मतलब ये नहीं है बीच में कोई झटके नहीं लगेंगे। बिल्कुल झटके लगेंगे जिस प्रकार के अभी लग रहे हैं, शायद बीच में एक बार और दो तीन झटके लगें, लेकिन यही एक्यूमुलेशन का टाइम होगा, यही वो समय होगा जब लॉन्ग टर्म के लिए हम इस चीज़ों को देखते हैं दोस्तों। और देखिए, केमिकल एज ए कंपनी ने बहुत अच्छे रिटर्न निवेशकों को दिए हैं, और अगर उसके बाद कोई भी सेक्टर अगर साल, दो साल, तीन साल एक साइडवेज चलता है, ठीक है, तो मुझे लगता है वो एक्यूमुलेशन का मौका दे रही है, वो लॉन्ग टर्म में निवेशकों को खरीदारी का मौका दे रही है दोस्तों। और हमें as a long term investor इसी समय, चाहे वो आपके साथ कोई भी सेक्टर में क्राइसिस आ रहा हो, उसकी जो सबसे बेस्ट कंपनीज होती हैं उसमें निवेश करते रहना चाहिए दोस्तों। तो मुझे लगा इस सवाल जो बहुत ज़्यादा निवेशकों को परेशान कर रहा है उसका जवाब ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। आपकी कोई कंट्रीब्यूशन हो, आपको लगता हो यार एक दो रीज़न और हो सकता है, comment बॉक्स में बताइएगा। और मैं हमेशा कहता हूँ, अगर आप लॉन्ग टर्म निवेश कर रहे हैं, प्लीज़ समझें कि लॉन्ग टर्म निवेश के लिए क्या लगता है। बोलना बहुत आसान होता है दोस्तों, एक बहुत बहुत टफ पाथ होता है लॉन्ग टर्म का, जहाँ बहुत सारे हिकअप्स, बहुत सालों तक साइड शायद साइडवेज और एक्यूमुलेशन के मौके मिलते हैं। तो अगर आपको ये छोटी सी मेरी जो एनालिसिस थी वो अच्छी लगी हो दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।